तो सुनिए जो लोग तुफानों में पलते हैं वही द्यास बदलते हैं जिसका आप लोग को बहुत टाइम से या बहुत ज्यादा वेट कर रहे थे आप लोग जिस अपडेट्स का वो मैं आज में लेकर आया हूँ इस से पहले मैं आपको बतारा जाऊँगा कि इस विडियो को इसके मत करना कि इस वीडियो को सारी अपरेट्स है वो मिल जाएगी से चुट्म का सबमातिन सबनारी सब्लाएं था सल्छाएं थे प्रओर्ब्बर्बर्बेयें आप के-ख़टम इस लिए की और जेए की दंशीहें की थी हौन सब्सेंदाạiी फायार इस सब्सक्राइब से लुए कि थी आप एंद छतम हुआ हमारी वो डिसकस करेंगे, तो students जो dates आई है तो J.E.M.A.S की है एक से लेकर 6 September के बीच आपका जो J.E.M.A.S का एक से लेकर 6 September के बीच में होगा रहा है, इसके बाद जो NEET का exam है, जो NEET की students प्रिपयर कर रहे हैं तो उनका जो exam है, वो थर्टी सितनर में को खोब आ रहा है, और जो पहली बार ऐसा हुआ है कि जो एक महीने के अंदर ही आपका जी एडवांस का जो पेपर है वो लिया जाएगा तो इस्ट्वेंट सी जो डेट्स एजूकेशन और गवर्मेंट ने निकाली है बहुत समझ के आपकी सुरक्षा आपका ध्यान में रखते हो ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हो जाद कि आप लोगों कोई दिक्कत नहीं हो इस चीज़ के लिए उन्होंने ये डेट्स निकाली है इस चीज़ को सबसे ज्यादा ध्यान डटना है यह जो अपडेट्स आई है यह जो डेट्स आई है यह फिक्स नहीं है तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लेंग मिल जाएगा आप हासे भी देख सकते हैं कि यह जो डेट्स निकालि है यह इस अभी प्रिजन चल रही है उस धारम निकालीं अरुअसल अब यह आया कि हमारी तैयारी चल रही थी और गूर्ब रहे थे उसको कैसे दिनिव करें कैसे बढ़े कि दो महीने का जो एक गैप आया है यह बहुत जड़ा बढ़ा गैप है तो इस सुलेंट्स उस चीज के लिए भी आपको चिंदा करने की बिल्कुल भी ज़रुबत नहीं है क्योंकि अगर आपकी जो रेगुलर्टी अगर आप पढ़ रहे थे अगर आप रोज के 6 या 8 या 10 तो यह बहुत आपको रहते हैं कि और आप रहे हैं कि दो महीने बाद एक्जाम में तो विल्कुल फ्री हो जाएंगे लोंकि पहले ही पढ़ेंगे ऐसा नहीं करता है अगर स्टुरेंट्स आप लोग ने ऐसा किया तो यह 100% फिक्स है कि आपका जो ग्राफ है आपकी जो एजुकेशन है या जो आपके जो इसल्ट है बहुत ज्यादा अंतर करेंगा इस चीज से कि आपका जो रेगुलर्टी थी आपने जो कोशन स्विपर किये थे जो आपने त इस नहीं है तो हमें हमाले हो प्रिपरेशन में वो रेगुलर्टी के साथ करते जानी है और जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा आपको उसके साथ साथ वीडियो मिलती जाई तो इस्टुरेंट्स आपके लिए सबसे अच्छी बार जो सबसे बैस सिस हम लोग आपके लिए यह आपके साथ लेकर आए वो में एक बार आपके साथ शेयर करना चाओंगा इस तीच को ध्यान में रखकर कि आपकी जो स्टडी रूब रेगुलर्ट चल सके आपका जो टाइम है वो वेस्ट ना हो आपकी जो पंटीनियोटी है वो रेगुलर्टी में रहे मतलब एक साथ रह जैने के ताकि आपकी जो प्रंटि आपकी जो स्टडी रहे कि रहे कि अप्डेट अजो धिया जाएंगे और साथ जो इसकी जो डीटेंश जयू नहीं चलता करने की जड़वत नहीं है और जो भी कुछ आपके लिए फैसर लिया चाहा है हमारे गॉवर्रमेंट के दुरू तो उस चीज को हम लोगों को सम्मान करते हैं उसको हम लोगों गलत नहीं बोलना क्योंकि वह आप लोगों के लिस्ट आएगा उस चीज के लिए वो आपको regular मिलती रहे और अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो अभी जाके इस वीडियो को like कीजेगा और अपने friends दोहों में share कीजेगा ताकि उनको ये updates regular मिलती रहे जो अभी latest आई है Thank you so much Okay